प्राइम टीवी सचसाहस सरुका यूपी में प्रियंका गांधी और राहुल गांधी आज से जन जागरण अभियान के तहट शुरू करेंगे पध्यात्रा अयोध्य में आज चुटेंगे सौ महापौर, रामजन मभूमी और हनुमान गड़ी के मंदिरों में करेंगे पूजन अर्चन नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ शुका महरूत्र शुरूआत करते हैं उत्रप्रदेश बुलिटिंग की पूरा मामला अलेगड का है जहाँ एक और प्रशासन के द्वारा मतदाता जागरुपता जैसे तवाम अभियान चलाए जा रहे हैं तो साथ ही लोगों से अपील की जा रही है कि मताधिकार का अस्तमाल किया जाए लेकिन अगर जमीनी इस तर की बात की जाए तो जमीनी इस उन्होंने मौजूदा सरकार के खिलाफ मुर्दाबाद के नारे लगाते हुए मौजूदा सरकार और प्रशासन सत्ता के द्वाव में काम करने का आरोप लगाया है लोगों से मिलना उचित नहीं समझा और बिना मिले चली गई तो यह से मौमने ग्यापन दे दिया है लेकिन यह मुद्दा जो है वह हम लोग चुनौटरों के फॉर्म नहीं बढ़ने दिये गए हमने समाजवादी पार्टी के मानगर के लोगों ने पूरी लड़ाई उसके नतीजा यह हुआ कि हमारे फॉर्म फिर भी नहीं भरे गए बहुत सारे लोगों के फॉर्म आज भी नहीं भरे गए फॉर्म भरने का अभियान खतम हो गया पाई दिसंबर को उसके बाद फीडिंग का काम चला है हमें सूचना बराबर मिल रही है कि फीडिंग में भी समाजबादी समर्तित और राष्टी लोगदल समर्तित वोटरों के नाम फीडिक फीड नहीं किये जा रहे हैं इसलिए हम उनको जिलादीकारी महोदे को ग्यापन देने आये ते ग्यापन की सूचना हमारे महासची मनोज यादव जी ने सुभाई डियम कार्या ले को और इस खबर पर मैंस अजबादा बाचीत के लिए समधाता नितेश जुड़ चुके हालीगर से नितेश क्या है पूरा मामला किस वजह से घेराओ किया जा रहा है पूरा मामला लिगल का है जहां आरेलडी वा समधाती पार्टी के कार्यकरता दौरा आरूप लगाया गया है उनका कहना है दो यार्वाइक से चुनावों को वोटर लिस्ट में उनके नाम गायव हो गए है जी और प्रिसासन पर तन लिकस्ते हुए कहा है जो मौजी को सरकार जबाब में काम कर रही है जी बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया हमाई से जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस कबर पे हमाई से समधाता नेते ही जुड़े थे संभल में आप पार्टी से सपा में शामिल हुए शाह फैसल ने अपने निवास पर प्रेस वारता की और बताया कि ये प्रेस कॉंफरेंस आप पार्टी में काम कर रहे उनके करीबी लोगों को सपा में जोड़ने के लिए की गई है शाह फैसल ने आगे कहा कि भाजपक को हराने का केवल सपा ही विकल्प दिखाई दिया और आप पार्टी में उनका रहना मुश्किल हो रहा था इसलिए वो सपा में शामिल हुए हैं इस दोरान विधायक के बेटे और युवानेता सोहेल इकबाल दे कहा कि जनता नफरत और घृणा की राजनीती से परिशान हो गई है और अब इन सबसे हटकर जनता समाजवादी पार्टी से जड़ना चाहती है बुलंद शहर में ओल इंडिया थैलेसीमिया मिशन के तहट एक शिवर का आयोजन किया गया है इस शिवर में थैलेसीमिया से पीडित बच्चों के निश्यों को जाच की गई इस मौके पर दात्री बलड स्टेम सर डोनल रजिस्ट्री की सीनियर HLA डॉक्टर स्वाती प्रकाश ने बताया कि इस शिवर के तहट कैंसर और थैलेसीमिया से पीडित बच्चों का इलाज हो सके इसके लिए अलग-अलग जगह पर जाकर कैम्प लगाए जा रहे हैं तहलेसीमिया से पीडित मरीजों का एक मात्र इलाज है वो इलाज है बोन मेरो ट्रांस्प्लान और अगर परिवार वे कोई मैच हो तो ट्रांस्प्लान के बारे में इस तो उचा जा सकता है पूरा क्या देश वह इसका और इससे क्या लोगों को रस्पॉंस मिलता है और इससे क्या फाइदा मिलता है। देखे आज यह जो हमने यह शिविर किया है जो थालेसीय म्या से गरस्थ हैं पेशेंट्स, जो इसके अल्रडी मरीज हैं। उनको इसके बारे में कैसे अच्छा इलाज कर सकते हैं, कहां इसके लिए सुविदाय उपलब्द हैं, कैसे वो इन बच्चों का जीवन नॉर्मल रख सकते हैं, उसके बारे में जानकारी दी गई, साथ में ही फ्री टेस्ट जो इसके इलाज के लिए जरूरी है, उसके लिए पर में कोई मैच है तो ट्रांस्परांट के बारे में सोचा जा सकता है। ऐसी सारवजनिक जगा पे करने का दूसरा उदेशी ये है कि आम जनता को भी इस बिमारी के बारे में जानकारी हो। तो सर आज हमारा यहां पे एक HLA का जो क्याम तका था मैं स्वाती प्रकाश हूँ दात्री ब्लट स्टेंशल डोनर रेजिस्ट्री से ये इंडिया की सबसे बड़ी रेजिस्ट्री है चार लाग पैंसट हजार जो असमबंदित ब्लट स्टेंशल डोनर्स हैं उनको पर आवाजीपुर गाओं के पास दो लड़कियों की यमुना नदी में जूबने से मौत हो गई यमुना नदी के किनारे दोनों किशोरी खेतों में चने का साग लेने गई थी यमुना नदी में हाथ पैर धोने के बहाने हसी मजाग करते हुए किशोरी का पैर फिसल गया ज यसे बचाने में दूसरी भी यमुना नदी के अंदर चली गई, गहराई ज्यादा होने के कारण दोनों नदी में डूब गई, ये द्रिश्य वहाँ पर मौजूद मचली पकड़ने वाले लोगों ने देखा, लेकिन जिब तक वो दोड़ कर आते तब तक दोनों लड़किया यमुना नदी की गहराई में पहुँच चुकी भी, जिसकी सूचना उनके परिजनों को दी गई, जहां सूचना पाते ही घर में कोहरा मच गया, साथ ही ये सूचना पुलिस प्रिशासन को दी गई, जिसके बाद थाना द्यक्ष चानदपूर योगेश्च कुमार ने तो फटेपूर से ये खबर सामने आ रही है, जहां दो किशोरियों के डूबने की खबर सामने आई है, दोनों बात करते करते नदी के किनारे हाथ पैर धो रही थी, तभी फिसलने की वज़े से एक युवती नदी में गिर गई, और दूसरी उसे बचाने के चक्कर में भी तूब गई, इस खबर पे मैं साथ बात्चीत के लिए समवदाता फटेपूर से जुड़ चुके हैं आमर दीप, अमर दीप, क्या कुछ जानकारी मिली है, दोनों युवतीयों के शव बरामद हो गए है, क्या कुछ जानकारी है, जी मामला बिलकुल सही है कि फटेपूर ज जिले के ठाना चानपुर छेत के आवाजी पूर गाउं का मामला है, जहां पर कल देर शाम दो किशोरियां जहे है, चने के खेत में चने का साख तोड़ने गई थी, पर इसके बाद कुछ देर बाद हाथ पैर धोने के बहाने, बगल से बहर ही यमना नदी में, वो हाथ पैर दोने लगी, और इसी दरमियान एक किशोरी का पैर फिसल गिया, तो जब पहली किशोरी जब दूबने लगी, तो दूसरी किशोरी उसको बचाने के लिए उभी गहरे पानी पे चली गई, और दोनों किशोरीयां लापता होगी, पर वहीं पर एक मच्छी पकड़ने वाले म पच्छारों जब उनने देखा, तो उन लोगों ने बचाने की विकोसिस की, पर नहीं मिल पाई और गाउवालों को सूचना दिया, तो काप लगवा, आदे गंटे बाद, जहें किशोरीयों के शोको बरामत किया जा चुका है, पर वैसे ही जैसे ही फटेपुर बिनकी के उ भी मौके पर पहुंच गये हैं, अगर देखा जाए तो जो एक जड़ गंटे बाद सौव बरामत हुए है, उनमें परिवार जनों में कोराम मच गया है, पलिस ने दूसरी तरफ उन दोनों श्रमों को अपने उसमें कबदे में लेने के बाद पोस्ट मार्टम के लिए उनक अमाम जानकारी के लिए इस खबर पर मैसे समधा था, मरदीब जुड़े तेफ़त है पूर से एक भाई की मौत हो जाने पर उनकी पत्नी ने मकान का अपना हिस्सा बेच दिया है, मकान खरीदने वाले रारवारी के युवक ने मकान के तिराही हिस्से के बदले पूरे मकान का जबरन कमसा कर लिया है, जिसके बाद दबंगों ने मृतक की पत्नी को जबरन घर से निकाल नहीं आया है और इसमें शुकायत भी दर्ज की गई है जिस पर अभी तक कोई संग्यान नहीं लिया गया है आईए आपको सुनाते हैं कि पीड़ित ने क्या कुछ कहा है कि यहां पर परसानी यह हुई कि हमें जब हम आ गए यहां पर तो ना तो हमारे लिए रवादा उन्हों बंद कर लिया नहीं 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 किया हमको नहीं जानकारी है मैं गया यस्पी साब के यहां बहां पता चला कि 25 तारिक को 25 सितंबर को वहां खाना दिवास है वहां पूरे दिन बैठाय रहा है और माननी हमारे कर दो लोग और उसमें है जिन्हों मुझे गाली गलोज भी कि साले जो भी हो तुम कित्ते बड़े हो कित्ते छोटो मैं नहीं जानता साले पीट के उसकी फोटो है मेरे पास आप उसकी फोटो देखिए हमारा कहिना यह है कि हम उसका अपना पिया हिस्ता वो ले ले जहां जहां उसका बनता जो लिखा पड़ी में लेकिन बाकी हिस्ता छोड़ दे हम सलक पे रह रहे हैं हम बगर चपके सो रहे हैं मौके थाना सराय लखांसी के कंधेरी गाउं में पति के मृत्यू से दुखी महिला ने तीन बच्चों समेट जहर पीलिया जिसको गंबीर हालत में गाउं वालों ने जिला चिकित साले के इमर्जनसी वार्ड में भरती कराया सभी के हालत नाजुक बनी हुए डॉक्टर चारों की जान बचाने की कोशिश कर रही है एक बच्चा तीजिस लग रहा है बाकी इस्टेविल है लाग चल रहा है और इस खबर पे मासर्जाद बाचीत के लिए समधा था कमलेश जुड़ चुके है माउसे कमलेश किस वजह से हुई पती की मृतियों और क्यों पत्नी ने बच्चों समेट जहर खा लिया पत्नी की चार बच्चे थे जिसमें जहर बंटाईया दवाई जिसको बोलते हैं जहर पत्क क्या है जे तो अब सभी की हालत कैसी बनी हैं अ बच्चे गंवीर णिस खबर और बच्चे भी त्टिख हैं जो बहुत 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 aspirस het जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए इस ख़बर में मैसे समधाता कमले इस जुड़े थे माउसे खबर और आया से है जहां सदर कोथवाली के भावपुर गाउ के पास नैशनल हाईवे पर और आया से कांगपुर की तरफ जा रही बाईक अग्यात कारणों से सडक हाथ से कशिकार हो गई जिसमें दो युवकों का एक्सिडेंट हो गया जिसकी सूचिना मिलते ही पहची पुलिस ने घाल युवक को स्पिताल में भरती कराया जहां इलाज की दोरान एक युवक की मौत हो गई जबकि दूसरे का इलाज किया जा रहा है तेज रफतार का कहर एक बाई फिर देखने को मिला है जब वाईक का एक्सिडेंट हो गया और युवक की मौत हो गई है आपको बता दे कि और एया से खबर सामने आ रही है सदर कोतवाली की खबर बताई जा रही है भावपुर गाउं के पास नैशनल हाईवे पर और एया से कानपूर की तरफ जा रही बाईक का अग्यात काड़ों से सड़क हाथ से का शिकार हो गई जिसमें दो युवक का एक्सिडेंट हो गया है जिसकी सूचना मिलते ही पहुंची पिलिस ने खायल युवक को उसकिदाल में भरती कराया जहां इलाज के दरान एक यु महिला को जोरदा टिकर मार दी जिसके बाद बुज़ुर्ग महिला को रहागीरों की मदद से 108 एंबुलेंस के जरीए जिलास्पताल भरती कराया गया जहां बुज़ुर्ग महिला को देखते ही डॉक्टरों ने उसे अम्रित गोशित कर दिया परजन का कहना है कि किसी गाड़ी ने टक कर मार दी है बाकि जो भी है वो पोश्ट मार दी है चंदॉली के तियरा गाओ के पास एक बाफ तेज रफतार का कहर देखने को मिला है जहां तेज बाइक सवार चलती ट्रैक्टर में पीछे से घुस गया जिसकी सूचना मिलने के पाद पहुची पुलिस ने सभी घायलों को जिलास्पताल भेजा जहां चिकेट सकुनी दो लोगों को मृत घोशित कर दिया है वहीं एक घायल यूबक का इलाज किया जो रहा है दोनों मृतकों की शिनाक्त करने के बाद परीजनों को सूचना दी गई जिसकी सूचना मिलते ही परीजनों का रो रो कर बुरा हाल है और इस खबर पर मैं सब्सक्राइब बाचीत के लिए समधाता अजीत जुट चुट चुके हैं अजीत कैसे हुआ ये हादसा मैं आपको बता दे कि लगबल सारे साथ बजे का हास्ता हुआ है एक टेक्टर खड़ी थी और उसमें दो तीन लोग बैठे थे बाइक सवार आ रहा है थे तीनों लोग जिसमें टेक्टर में अचानक सी टक्कर और मानने से दो लोग गंभी रूप से तुरंट उनकी पर मौत हो गई और एक लोग जिसको जो घायल हो गए उनको जिलास पतार लाया गया और भी उनका इलाज उलाज चाह रहा है और दो लोग को पुश्ट मास्टम के लिए भेज कानपुदेहात सिकंद्रा थाना चेत्र के रजधान कस्वे में उस समय संसरी फैल गई जब एक अग्यात युवक कशव हाईवे के किनारे खंड में पड़ा पाया गया युवक कशव मिलने से पुलिस महकमे में भी हड़कंप मच गया है जिसके बाद लोगों ने युवक क हत्या करके शवक को फेके जारी की आक्शन का जताई है वहीं युवक कशव मिलने की सूचिना पर पुलिस के आलाधिकारी भारी पुलिस बल और फोरेंसिक टीम के साथ मौके पर पहुचे और घटना की जाच शिरू कर दी पुलिस ने युवक के शवक को पोस्मॉटम के ल पुलिस मौके पर पहुची है लगभग साढ़े नव बजे की सूचना है इस दोरान यहां मौके पर डेटबाडी जरमद हुए है उसके सेर में गंभीर चोटे हैं और धार-दार हथियार से रहार किया गया है जिसमें सेर में और चेहरे पर गंभीर चोट है और पुन के नि पिल्ड यूनिट और प्राइम ब्रांच के टीम और अस्तानी अठाना को में सब मौझूद है और एक को जल्दी ही किसे नाफ करके कानपुर देहाद से एक खबर सामने आ रही है जाफ चोब मिलने से संसरी फैल गई है हाईवे के किनारे शोब मिला है जिसके बाद पुलिस ने हत्या करने के बाद फेक देने की बात कही है और इस खबर पे हमारे साथ जादा बाचीत के लिए समधाता तस्लीम जुड़ किनारे एक सव मिलायरोट किनारे इस पर सुचना पहुंचने पर भारी पुलिस वाल फोर्स वहां पर मौझूद रहा पर पहुंचे हालाकि अभी तक स्थनाक्त नहीं हो सकी है कि पैसान नहीं जा सका है कही नहीं देखा जाए तो जो एक अंपुस लगना चाहिए क्राइम और वो करने ही एक कानपुर्द्याद में लगातार कई ऐसे सो मिल चुके है जिनके भी तक सिनाक्त भी नहीं हुई है और लगातार हत्या करके सो फेके जाने के संका जता ही जा रही है तसलीम घटना स्थल से क्या को ऐससा सबूत मिला है जससे यह पुकता हो जाए कि इस व् पुलासा किया जाएगा जिबलकुल बहुत बश्शुक्रिया में से जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए इस ख़बर पर मैसत कांपुर्द्याहाद से समधा ताता स्लीम चुड़े थे वहीं अब ख़बर प्रताबगर से है जहाँ पर एडिशनल स्पी रोहित मिश्रा की अगवाई में पुलिस ने चेकिंग अभियान चलाया है एडिशनल स्पी रोहित मिश्रा ने संदिग्द वाहनों की तलाशी कराए गई पुलिस को शराब माफियाओं के खिलाफ प्रताबगर से ख़बर सामने आ रही है जहाँ पुलिस ने अभियान चलाया है तलाशी अभियान ताकि जो है ग्यार कानूनी गदिविधियों पर रोक लगाई जा सके चेकिंग अभियान चलाया है पुलिस द्वारा ताकि जो है जिस तरह की ग्यार कानूनी गदिविधियों चल रही है उन पर रोक लगाया जाए कानपुर बार एसोसियेशन के चनाव में इस बाद जम कर हंगामा देखने को मिला सुभा से ही फर्जी मतदान को लेकर वकीलों में रुक रुक कर जड़ब होती रही जसके चलते एक दो बार मतदान रुका लेकिन दो पहर बार हंगामा बढ़ा तो मतदान रोक दिया गया बाद में एल्डर्स कमेटी ने मतदान रद करने की घोशना की तो वकीलों ने तोड़ फोड शुरू कर दी चुनाओ लड़ रहे दो उमीदवारों के गुट आमने सामने आ गए उनके बीच गोली बारी शुरू हो गए फाइरिंग हवाई हो रही थी लेकिन इस बीच गोली एक अधिवक्ता गौतम को लग गई जिसमें आनन्फानन में LLR अस्पताल में भरतिक रहे गया जहां उच्चार की दौरान अधिवक्ता की मौत हो गई है जिसके बाद कई थानों के पुलिस मौके पर पहुच गई है आज कानपुर में बार का चुनाओ था जो की चुनाओ कुछ विवादों के कारण रूका गया उसके बाद में इसको दुबारा करने का निड़ना है एंडर्स कमिटी जो वरिष्ट अधिवक्ताओं की समिती आज़ित कराती है उन्होंने लिया यह ने लगबग पांच वेकर आसपास हूँ और करीब साथ साढ़े साथ बिजे घटना यहां पे हुई यहां लोग खड़े हैं यहां पे एक मानिया देवत्ता है उनके पेट में गोली लगी है और मौके से एक 315 का कार्तूस भी अभी पुलिस नहीं कवर किया है इलाज इनका कराया जा रहा है है हैलेट हॉस्पोटल में और डॉक्टर्स देख रहे हैं यहां पे मौके पे जो अभी तरह जानकारी हम लोग को आ रही है कि जो अलेक्शन अंदर हो रहा था उससे कोई सीधा संपर्ख इस बात का अभी तक नहीं मिला है अभी तक कोई तरीर भी प्राप्त नहीं है जैसे इसकी शिकायत प्राप्त होती है उत्ता प्रदेशी खबरों में फिलाहा लिता ही तब आप खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरुका